हेलो नमस्कार, आज के इस वीडियो में हम आपसे बीच लेकर आए हैं munger university एवं तिलका मांझी भागलपुर यूनिवर्सिटी में PART 3 के जीएस पेपर में पूछे जाने वाले कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। ये क्वेश्चन जो कि मैं लेके आया हूँ, ये क्वेश्चन आप सभी के जीएस पेपर में PART 3 में एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसलिए आप सभी लोग इस वीडियो को कंप्लीट वॉच कीजिएगा। ये ऑब्जेक्टिव एक क्वेश्चन है, ये आप सभी को एग्जाम में पूछे जा सकते हैं, तो वीडियो को कंप्लीट वॉच कीजिएगा। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो सबसे पहले पहला क्वेश्चन लेके आए हैं, यहाँ पे देख सकते हैं भारत में सूती वस्त्रों का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य कौन सा है? तो ये आप सभी को पता है कि ये आंध्र प्रदेश होगा। वहीं भूकंप को दर्ज करने वाला उपकरण कौन सा है? तो ये कौन सा उपकरण है जिसे भूकंप का जो भी दर्ज है वो यहाँ पे किया जाता है? तो इसका जो भी राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आप सभी का यहाँ पे सिस्मोग्राफी, यानी कि सिस्मोग्राफी के द्वारा भूकंप को दर्ज किया जाता है। उसके बाद अगला है क्वेश्चन, नाभिक के बिना एक परिपक्व स्थानाग्र कोशिका है। इसका जो भी राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा लोहित कोशिका। उसके बाद हीमोग्लोबिन में कौन सी धातु समाविष्ट होती है? इसका हो जाएगा राइट आंसर सी, यानी कि लोहा होता है इसमें समाविष्ट। उसके बाद अगला क्वेश्चन है कि भारत लौह पुरुष किसे कहा जाता है? भारत लौह पुरुष किसे कहा जाता है? तो ये हो जाएगा सरदार पटेल को। सिख सिख सेना क्या कहलाती है? तो सिख सेना कहलाती है खलास, यानी कि खलस, खलसा कहलाती है। उसके बाद अगला यहाँ पे क्वेश्चन है कि वायु के प्रदूषण के लिए उत्तरदायी सर्वाधिक सामान्य कारण है। तो इसका जो भी आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा कार्बन मोनोऑक्साइड। उसके बाद अगला क्वेश्चन है कि औद्योगिक क्रांति के फलस्वरूप क्या हुआ? औद्योगिक क्रांति के फलस्वरूप क्या हुआ? तो ये हो जाएगा प्रदूषण में बढ़ोतरी। उसके बाद यहाँ पे दूध को दही में परिवर्तित करने की प्रक्रिया क्या कहलाती है? तो दूध को दही में परिवर्तित करने की प्रक्रिया क्या कहलाती है? तो ये आपसे का हो जाएगा खमीरीकरण, ये हो जाएगा खमीरीकरण। उसके बाद यहाँ पे अगला क्वेश्चन है कि एलोरा गुफाएं किसकी किसके समीप स्थित है? एलोरा गुफाएं किसके समीप स्थित है? तो ये हो जाएगा औरंगाबाद। उसके बाद भारत के नागरिक कितने वर्ष की आयु में वोट दे सकते हैं? तो ये हो जाएगा यहाँ पे 18 वर्ष।
अगला।
क्वेश्चन है कि the satanic versus के लेखक कौन है? तो इसका हो जाएगा सलमान रश्दी। उसके बाद है कि जीवाश्म जीवों की आयु की गणना किसके द्वारा होती है? तो रेडियो कार्बन काल निर्धारण के द्वारा। अगला वही क्वेश्चन है कि यहाँ पे देख सकते हैं, अगला क्वेश्चन है कि गुचकेसी बीज किसके साथ साथ के बीज होते हैं? तो इसका हो जाएगा राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ए नंबर, यहाँ के लंबे वाला बाल। उसके बाद वायु में ध्वनि का वेग किसकी किस पर निर्भर करता है? तो वायु में ध्वनि का वेग किस पर निर्भर करता है? तो ये हो जाएगा यहाँ पे आप सभी का वायु का आर्द्रता पर। उसके बाद डायनमो किसके किसको परिवर्तित करने के लिए प्रयुक्त किया जाता है? डायनमो डायनमो किसको परिवर्तित करने के लिए प्रयुक्त किया जाता है? तो इसे यहाँ पे हो जाएगा यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में करने के लिए। उसके बाद किसके प्रयोक्ता बकाया हिसाब पता कर सकते हैं और बिलों का भुगतान कर सकते हैं? तो ये हो जाएगा आप सभी का यहाँ पे यहाँ पे ई कॉमर्स। उसके बाद किस श्रेणी में सभी ऑक्सीकरण स्थितियों में नाइट्रोजन विविध प्रकार के यौगिक बनती है? तो ये हो जाएगा आप सभी का यहाँ पे बी नंबर, यानी कि माइनस थ्री से लेकर के प्लस थ्री तक।